Hello everyone, welcome back to ssc mathon all TCS question series के profit and loss के चैप्टर चल रहा है। ये क्लास नंबर 31 है। ये इसके पहले वाले क्लासेस आपने नहीं किए हैं तो जाके अटेंड कर लो, प्लेलिस्ट में दिया हुआ है। ये हमारा Telegram channel का लिंक है ssc mathon at the rate of ssc mathon। यहाँ पे हर सुबह 9 बजे आपको एक क्विज़ मिलेगा जो प्रीवियस ईयर के बेसिस पे हो सकता है या फिर चैप्टर के बेसिस पे हो सकता है। और भी बहुत सारे डिटेल्स चैप्टर के जितने सारे क्लासेस होते हैं उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले टेलीग्राम पे दिया जाता है। और कोई क्लास अगर पोस्टपोन्ड हो रहा है तो उसका भी नोटिस वहाँ पे दिया हुआ रहता है, अब वहीं से नोटिफिकेशन मिल जाएगा आपको। ठीक है, जो जो चैनल पे नहीं जुड़े हो अभी तक जुड़ लो। और ये हाल ही में नया चैनल खोला गया है, इसमें सारे के सारे पीडीएफ दिया जाता है। तो चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है, क्लासेस अटेंड करते हैं। ये आपके होमवर्क थे, आपने शायद नहीं बन पाया क्योंकि आपके मैसेजेस नहीं आए, इसी कारण से हम लोग पकड़ लेते आपसे नहीं बन पाया। नहीं बन पाया तो कैसे करेंगे, ये तो दिक्कत वाला काम है क्योंकि इसके पहले 3 क्लासेस हो चुका है, तो ये चौथा क्लास, शायद तीसरा क्लास या फिर चौथा क्लास चल रहा है, थर्ड क्लास या फिर फोर्थ क्लास ही बोल सकते हो। तो फिर भी आपसे नहीं बन पा रहा, मतलब फिर तो दिक्कत है इसमें, फोर्थ क्लास चल रही है। ठीक है, तो देखते हैं क्या दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ है, थोड़ा सा समझते हैं। By selling an article for 320, 320 में बेचने पर a man incurs a loss of 20%, what should be the selling price of an article to gain 20%। अब देखो सर, उन्होंने 320 पे बेचा, उन्होंने क्या किया सर, 320 पे बेचा, एक सेकेंड, 320 पे बेचने पर, 320 पे बेचने पर उनको कितना हुआ, 20% का लॉस हुआ। सर 20% का लॉस मतलब अगर हम लोग प्राइस को रिज्यूम करना चाहते हैं तो 100/80 से गुना करना पड़ेगा। हाँ सर, गुना कर दिए। अब अगर उसको प्रॉफिट 20% में लाना है तो कितना गुना करना पड़ेगा, 120/100 पे गुना करना पड़ेगा। हाँ सर, गुना हो गया, तो ये कट गया सर, ये कट गया, आठ चौके बत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, तो 480 हो जाएगा प्राइस उसका। Option number B should be the correct answer. ये कब आया था, ये S S C M T S second August 2019 में पूछे गए थे। ये सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। अभी आपका एम टी एस का नोटिफिकेशन भी आ चुका है, तो उसके लिए भी ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ है। देखो, the difference between selling price of an article when sold at 25% profit and 37.5% loss is 1250। मतलब सर, मतलब सर 25% प्रॉफिट में बेचते हो एंड बारह सौ पचास, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव में लॉस में बेचते हो, तब जाके दोनों का डिफरेंस कितना खड़ा रहता है सर, 1250। What will be the selling price when it is sold at 12.5% profit. बहुत ही महत्वपूर्ण है। हाँ सर, बहुत महत्वपूर्ण है। देखो ध्यान लगाते हैं, अगर हम लोग इसको हिसाब करते हैं एसपी, पहला वाला एसपी दूसरा वाला एसपी से, तब अलग बात है, लेकिन हम लोग थोड़ा सा ना दूसरे तरीके के हिसाब करेंगे। अगर ये ज़ीरो है, 25% प्रॉफिट कितना हो जाएगा सर, टाइम ग्राफ में हम लोग इसको 25% प्रॉफिट लिख सकते हैं एंड 37.5%, फाइव परसेंट का लॉस इधर लिख सकते हैं, क्योंकि एक ही अमाउंट के ऊपर है, इसी कारण से एक ही लाइन ग्राफ में रहेगा। बताओ एक चीज़, ये दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना रुपए दिया हुआ है सर? बारह सौ पचास। क्या ये नेगेटिव में है, ये पॉजिटिव में है? दोनों को माइनस करेंगे तो जोड़ना पड़ेगा। हाँ सर, तो पच्चीस प्लस थर्टी सेवन पॉइंट फाइव को जोड़ते हैं तो कितना आता है? पॉइंट फाइव, सात पाँच बारह, कैरी फॉरवर्ड वन छः, बासठ दशमलव पाँच। क्या ये बासठ दशमलव पाँच के वैल्यू वन टू फाइव जीरो दिया हुआ है? हाँ सर। तो बताओ एक चीज़, सौ परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा सर? सौ परसेंट का वैल्यू अपॉन सिक्सटी टू पॉइंट फाइव गुना सौ, इस पॉइंट को हटाते हैं तो गुना कितना हो जाएगा सर? दस हो जाएगा। अच्छा सर, पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, तो पचास होता है, पच्चीस दूना पचास। तो प्राइस क्या था सर? टू थाउजेंड था। यहाँ तक सही है? अगर यहाँ तक आपको पता है तो बताओ एक चीज़, उसी चीज़ का मतलब सर उसी सामान का हमें क्या निकालना है सर? उसी सामान का हमें निकालना पड़ेगा बारह दशमलव पाँच परसेंट के प्रॉफिट में सेलिंग प्राइस। तो sir two two sorry two thousand के बारह दशमलव पाँच परसेंट का वैल्यू क्या होता है सर? एक बटा आठ, मतलब सर नौ बटा आठ में बेचेंगे। हाँ सर, तो क्या हुआ सर? बारह दशमलव पाँच क्या होता है सर? एक बटा आठ के वैल्यू, तो एक बटा आठ मतलब सर एक बटा आठ के प्रॉफिट मतलब सर नौ रुपये में बेचेंगे तो सर आठ से हिसाब करते हैं तो आठ दूना सोलह, आठ पाँच चालीस, तो ढाई सौ गुना नौ कितना होता है सर? पच्चीस गुना नौ दो सौ पच्चीस, तो two two five zero is the correct answer. कहाँ है option? Option number D is the correct answer. बढ़िया बात। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। अब देखते हैं नया क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। सर ये कब आया था? S S C M T S two thousand nineteen में पूछे गए थे। तो बढ़िया बात है। तो चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। दिया हुआ है देखो, एक आर्टिकल इज सोल्ड फॉर, अच्छा थोड़ा सा छोटा कर लिए, एक article was sold for one seven two five at fifteen percent profit, ठीक है, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट में बेचा गया है। कब की? जबकि प्राइस खड़ा रहता है सत्रह सौ पच्चीस रुपये at fifteen percent profit. If it is sold at rupee fifteen percent loss then what will be its selling price. किसी का पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट मतलब सर एक सौ पंद्रह हो जाता है, सौ रुपये का सामान को आप पंद्रह परसेंट मतलब एक सौ पंद्रह में बेच रहे हो। मैं यहाँ पे फ्रैक्शन वैल्यू नहीं कर रहा हूँ क्योंकि तीन बटा बीस आएगा, उससे कोई प्रॉफिट हमारा नहीं बनेगा, एक ही बात है। अच्छा तीन बटा बीस भी लिख सकते थे। तो सत्रह सौ पच्चीस के सामान को बराबर क्या होता है एक सौ पंद्रह के वैल्यू के समान, तो सर सौ बटा एक सौ पंद्रह गुना करेंगे तो सीपी आ जाएगा। उसको फिर से कितने में प्रॉफिट, कितने में बचना है सर? एट फिफ्टीन परसेंट लॉस में, मतलब एट्टी फाइव अपन हंड्रेड कर लेते गुना, तो सौ सौ कट जाएगा। तो ये कितना होता है सर? पाँच दूना दस, एक कम ग्यारह, पाँच तीन पंद्रह, सर पाँच से पाँच कम पाँच, पाँच सात पैंतीस, तो तेईस से काटेंगे तो वन सेवन टू फाइव को तेईस से काटते हैं तो कितना आ जाएगा सर? सर तेईस से काटते हैं तो वन सेवन टू फाइव को सर दो आठ सोलह, तो सर सात से जाएगा तो सात तीन इक्कीस, कैरी फॉरवर्ड दो, सात दूना चौदह, दो सोलह, ठीक है, तो एक एक पाँच, तो तेईस कितने में होता है सर? पाँच में होता है, तो सेवेंटी फाइव आ गया, तेईस से काटते हैं तो सेवेंटी फाइव हो जाएगा, तो तेईस सेवेंटी फाइव सर आपका वन सेवन टू फाइव होता है, तेईस सेवेंटी फाइव सर, तो सेवेंटी फाइव गुना सत्रह कितना हो जाएगा सर? सेवेंटी फाइव गुना बीस करो, माइनस तीन करो, नहीं ज़रूरत भी नहीं है, तो सर कैसे हो जाएगा sir? Seven fifty plus सात पाँच पैंतीस, कैरी फॉरवर्ड तीन, सात सात उनचास और तीन कितना होता है सर? बावन होता है। तो पाँच पाँच दो सात, सात पाँच बारह, ठीक है, बारह सौ seventy five, one two seven five is the correct answer, option number A. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हाँ सर चलो देखते हैं। ये S S C M T S second August two thousand nineteen का क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ है? An article is sold for rupees seven zero two zero, sorry two zero seven zero में बेचा गया। एक आर्टिकल को टू जीरो सेवन जीरो में बेचा गया, उससे क्या हुआ? फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट आया। If the article is sold for rupees one eight nine zero, अठारह सौ नब्बे में बेचा जाता तो then what will be the gain और लॉस परसेंटेज। तो गेन और लॉस परसेंटेज क्या बन जाता सर? बहुत ही बेहतरीन सा सवाल है। अब हमें क्या करना है, तो इसमें पंद्रह परसेंट प्रॉफिट होता है, बराबर कितना हो जाएगा sir? Two zero seven zero गुना सर बीस बटा कितना गुना करना है सर? सर पंद्रह परसेंट प्रॉफिट मतलब तेईस से डिवाइड करना है सर। टू जीरो सेवन जीरो तेईस से काटेंगे तो कितना हो जाएगा सर? सर तेईस नौ तीन सत्ताईस होता है, नौ दूना अठारह, तो नाइन्टी, नाइन्टी गुना बीस कितना होता है? जीरो जीरो नौ दूना अठारह, तो अठारह सौ आ गया। हाँ सर अठारह सौ आ गया। ये क्या हुआ सर? सीपी हुआ। कैसे आया तेईस, बीस बटा तेईस? देखो पंद्रह प्रतिशत का वैल्यू कितना हो जाता है सर? फिफ्टीन परसेंट का वैल्यू सर, फिफ्टीन परसेंट का वैल्यू आ जाता है आपका फिफ्टीन परसेंट बराबर आ, कितना होता है सर? आ, तीन बटा बीस। तो सर बीस रुपये के सामान को तेईस रुपये में बेचना पड़ेगा, ठीक है। तो ये फिफ्टीन परसेंट का वैल्यू। अब बताओ एक चीज़, अगर ऐसा प्रॉफिट दिया हुआ है मतलब सर किसी को बेचने पर प्रॉफिट आता है, बराबर कितना हो जाएगा? बीस रुपये का सामान को आपको तीस में बेचना पड़ेगा, ठीक है, बढ़िया बात है। हाँ सर, तो अब बताओ कैसे हो जाएगा सर? अभी देखो सर क्या लिखा हुआ है, अगर अठारह सौ नब्बे में बेचते हो तो अठारह सौ रुपये का सामान को अठारह सौ नब्बे में बेचते हो तो कितना प्रॉफिट होता है? नाइन्टी का प्रॉफिट होता है सर। कितना प्रतिशत इंटू सौ कर लेता है सर, कितना होता है सर? नौ दूना अठारह तो बीस आता है सर, कितना होता है? बीस पाँच सौ, तो क्या पाँच परसेंट का गेन हो जाएगा। Option number D should be the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। An article is sold for rupees eight ten, आठ सौ दस में बेचा गया, उससे क्या हुआ? उससे लॉस हुआ या फिर प्रॉफिट हुआ? At a loss of ten percent, किसी का टेन परसेंट का लॉस बराबर आठ सौ दस दिया हुआ है, ठीक है, बढ़िया बात है। अब देखो ध्यान लगाता है, what should be the selling price of the of it at loss of twenty percent, बहुत ही बढ़िया है सर। कैसे हो जाएगा सर? देखो सर आठ सौ दस किसी का टेन परसेंट का लॉस बराबर उसका प्राइस कितना हो जाएगा सर? नौ सौ होना चाहिए। सर कैसे हो गया? देखो सर टेन परसेंट का लॉस मतलब दस रुपये का सामान को नौ रुपये में बेच रहे हो, ये नौ रुपये का वैल्यू बराबर दिया हुआ है आठ सौ दस, तो सर कितना हो जाएगा सर? नौ नौ इक्यासी नाइन्टी, तो सर दस रुपये का वैल्यू बराबर सी पी आ जाएगा, तो दस नौ नाइन नाइन हंड्रेड, ठीक है। अगर नाइन हंड्रेड के सामान को आपको बीस रुपये के लॉस में बेचना है, बराबर बीस रुपये मतलब एक बटा पाँच होता है सर, चार बटा पाँच से गुना कर लो सर, पाँच एकम पाँच, पाँच आठ चालीस, तो जीरो, तो अठारह से कितना होता है सर? अठारह चौके अठारह दूना छत्तीस दूना बहत्तर, सेवन ट्वेंटी, तो सेवन ट्वेंटी रुपीज़ में आपको उसी सामान को बेचना पड़ेगा। बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करता नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है ये समझना बहुत ही ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है देख लेते हैं।
ये S S C M T S two thousand nineteen का क्वेश्चन है, ठीक है। S S C M T S में पूछे गए थे, तो कि कौन सा क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है, ये समझने से पहले एक चीज़ देखो, इस टाइप का जो क्वेश्चन होता है ये आपको 10 से 12 सेकंड में करना है, ठीक है। An article is sold for at fourteen raise to the power two upon seven percent, ठीक है। Profit, what is the ratio of the selling price to the cost price. अब सर किसी का fourteen raise to the power two by seven आ रहा है, मतलब इसका कैलकुलेशन क्या हो जाता है सर, इसका कैलकुलेशन हो जाता है फ्रैक्शन वैल्यू वन अपॉन सेवन होता है। कैसे, सात चौका अट्ठाईस का आठ कैरी फॉरवर्ड दो, सात एकम सात दो नौ, तो ninety eight plus two that is equals to कितना होता है सर, सौ। तो सौ बटा सात ये आता था फ्रैक परसेंटेज में, नीचे सौ हो जाएगा, कट जाएगा एक बटा सात, ठीक है। तो सर एक बटा सात मतलब सर इसमें प्रॉफिट, तो sir S P ratio of the S P and C P, S P and C P कैसे हो जाएगा सर, सर इसके S P and C P बन जाएगा, एस पी आ जाएगा सात रुपये में एक रुपये का, एक, एक रुपये का प्रॉफिट बराबर आठ रुपये, एंड सी पी क्या हो जाएगा सर सात रुपये। तो eight upon seven is the correct answer. कहाँ है ऑप्शन सर, देखो option number B is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये कौन सा क्वेश्चन दिया हुआ है, S S C M T S fifth August two thousand nineteen का क्वेश्चन है ये। An article was sold at a profit of twenty two point five percent, what is the ratio of the cost price and the selling price. अब देखो किसी आर्टिकल को आपने कितने में बेचा सर, सर 22.5% में बेच दिया। सर 22.5 का फ्रैक्शन वैल्यू होता है कितना, नौ बटा चालीस, लेकिन हमें करना नहीं है इस तरीके से क्योंकि हमेशा याद नहीं रह सकता। तो सर एक चीज़ ध्यान रखो, कितना हो जाएगा सर, एक चीज़ ध्यान रखते हैं सर, किसी सामान को बाईस दशमलव पाँच में बेचते हो बराबर कितना हो जाता है प्रॉफिट होता है सर, एक सौ बाईस रुपये का प्रॉफिट हो जाता है, एक सौ बाईस दशमलव पाँच का होता है, जबकि उसका कॉस्ट प्राइस सौ होना चाहिए, ठीक है। तो sir cost price and selling price, तो हंड्रेड अपॉन एक सौ बाईस दशमलव पाँच, ये हिसाब करना है, ख़त्म कहानी। तो इस पॉइंट को हटाओ तो ऊपर जीरो हो जाएगा सर, पाँच दूना दस, ग्यारह बारह, पाँच चौके बीस, पाँच पाँच पच्चीस, तो यहाँ से कितना होता है पाँच दूना दस, तो दो सौ आ गया। फिर हिसाब लगाता है कितना हो जाएगा सर, कटेगा तो सर ये दो सौ होता है, फिर कटेगा तो सर पाँच चौके बीस, पाँच नौ पैंतालीस, तो ये कटेगा तो कितना हो जाएगा सर, पाँच चौके बीस तो चालीस, तो चालीस raise to the power forty nine, option number C should be the correct answer. बढ़िया बात है, हाँ सर। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये S S C M T S fifth August two thousand nineteen का क्वेश्चन है, क्या दिया हुआ है सर, ये दिया हुआ है, देखो ये क्या दिया हुआ है, आर्टिकल वन, यहाँ पे देखो S S C M T S fifth August two thousand nineteen में पूछे गए थे क्वेश्चन। सर क्या दिया हुआ है, article one was sold for rupees one eighty, एक सौ अस्सी में बेचा गया। Article two was sold for rupees two forty, the artic the profit on article one is twenty percent and the loss of article two is twenty percent, what is the sum of the cost price of this two articles. अब देखो सर क्या दिया हुआ है सर, दो एक सौ अस्सी में जिसको बेचता है, एक सौ अस्सी में जिसको बेचता है आर्टिकल वन को, उसमें कितना होता है profit on article one is twenty percent, तो इसमें ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट है।
तो ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट ऊपर की तरफ एरो दे दिया। एंड आर्टिकल टू में मतलब जिसको दो सौ चालीस में बेचा उसका क्या है सर, आर्टिकल टू में उसका लॉस है, कितना सर, ट्वेंटी परसेंट का लॉस है। बढ़िया बात, हाँ सर बढ़िया बात। अब देखो ध्यान लगाते हैं, क्या ध्यान लगाते हैं सर, एक सौ अस्सी में जो सामान है बेचा गया उसमें बीस परसेंट का प्रॉफिट होके ये आया, बीस परसेंट मतलब सर एक बटा पाँच, तो मतलब सर छः बटा पाँच प्राइस वैल्यू बराबर एक सौ अस्सी दिया हुआ है। तो सर उसको ओरिजिनल प्राइस में लेके जाने के लिए या फिर सीपी क्या हो जाएगा सर, पाँच बटा छः गुना करना पड़ेगा, तो छः तिया अस्सी, तो तीस पाँच पंद्रह एक सौ पचास हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें? आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो समझते हैं, नॉर्मली देखो दो सौ चालीस में बेच रहे हो मतलब सर एक बटा पाँच में आपका लॉस हुआ, मतलब एक बटा पाँच लॉस हुआ, बराबर कितना, पाँच में एक रुपये का लॉस हुआ, तो बराबर कितना हो जाएगा सर, चार बटा पाँच का प्राइस है ये, तो दो सौ चालीस को पाँच बटा चार से गुना करेंगे तो सीपी आ जाएगा, तो चार छः के चौबीस, तो साठ, तो छः पाँच तीस, तीन सौ आता है, तो पंद्रह और तीन सौ कितना होता है सर, साढ़े चार सौ आ जाएगा। ये दोनों को सीपी का सम है। कहाँ है option, option number A is the correct answer. देखो ऑप्शन नंबर ए दिया हुआ है, ठीक है। ये जो टीटा पीपा मिल रहा है ये करंट जा रहा है, करंट आ रहा है, इसके कारण से ये ऐसा हो रहा है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ। द डिफरेंस बिटवीन, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है सिक्स अगस्त एम टी एस वाले क्वेश्चन, ठीक है। हमने इसमें C G L, C P O, M T S का भी जुड़ा था, यहाँ पे ऊपर लिखना भूल गया, इसके बाद हम लोग लिख लेंगे, ठीक है। तो एम टी एस जितना सारा क्वेश्चन आया था एसएससी वाले सारे देख लो, ये क्वेश्चन आया था। इसके बाद हम लोग जीडी वाले क्लासेस भी स्टार्ट करेंगे, सुबह के टाइम पे ग्यारह बजे के आसपास जीडी वाले क्लासेस आ जाएंगे। नेक्स्ट महीने से आएगा, इस महीने से नहीं। जितना प्रीवियस ईयर का जीडी का क्वेश्चन मिलेगा हम सभी का सेट के तरह पढ़ा देंगे आपको, ठीक है। तो समझते हैं पहले क्या दिया हुआ है सर, ये देखो दिया हुआ है the difference between the selling price of an article when sold at twenty percent profit and eighteen percent loss is rupees five seventy, ठीक है। What will be the selling price when it is sold at twelve percent loss. हमें इसको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, हमें ग्राफ में लेकर चलना है। देखो when sold at twenty percent profit, तो किसी का ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट इधर लिखा हुआ रहेगा प्लस में, और एटीन परसेंट का लॉस इधर लिखा हुआ रहेगा एटीन परसेंट माइनस में। तो इन दोनों का बीच का गैप कितना दिया हुआ है, पाँच सौ सत्तर दिया हुआ है। तो इन दोनों को जोड़ते हैं तो कितना होता है सर, थर्टी एट, थर्टी एट परसेंट का वैल्यू बराबर पाँच सौ सत्तर दिया हुआ है, तो सौ प्रतिशत का वैल्यू कितना हो जाएगा गुरुजी, सौ प्रतिशत का वैल्यू हो जाएगा fifty seven upon thirty eight गुना सौ, ये इतना आता है सर। कितना होता है सर, आठ, इससे क्या हो जाएगा, दो दो उन्नीस अड़तीस होता है सर, दो पचास सौ होगा सर, उन्नीस दिया फिफ्टी सेवन तो थर्टी आता है, तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह सौ आ जाएगा आपका ओरिजिनल प्राइस। हमने सही किया नहीं, क्यों? देखो लिखा हुआ है the selling price when it is sold at twelve percent loss, तो पंद्रह से थोड़ा सा छोटा हो जाएगा सर, तेरह सौ बीस आ जाएगा। कहाँ है ऑप्शन नंबर देखो, सी दिया हुआ है। हमें और कोई कैलकुलेशन करने का ज़रूरत था इसमें? नहीं सर, तो इसमें ज़रूरत नहीं था हम कह रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारे गलती लग रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें थोड़ा सा गलती है। कैसा गलती? कि हमने पहले ही आंसर पंद्रह सौ लेके चल रहे थे, लेकिन पंद्रह सौ ले नहीं लेना है क्योंकि उसमें बारह परसेंट का लॉस देखो सभी पंद्रह सौ से ज़्यादा है, सोचने का कोई ज़रूरत ही नहीं है इसमें। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, देखते हैं थोड़ा सा समझते हैं। देखो लिखा हुआ है सिक्स अगस्त 2019 का एमटीएस वाले पेपर है। क्या लिखा हुआ है? The cost price of an article is rupees eighteen hundred, if the profit is thirty two percent then find the selling price. अब देखो सर अठारह सौ रुपये में कॉस्ट प्राइस है ऑफ एन आर्टिकल इज अठारह सौ रुपये, ठीक है। प्रॉफिट इज थर्टी टू परसेंट, उसका प्रॉफिट है बत्तीस परसेंट, मतलब क्या हो जाएगा सर? कोई बात नहीं, थोड़ा सा समझता है सर। कॉस्ट प्राइस अगर अठारह सौ है, सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा बत्तीस परसेंट प्रॉफिट लगाने के बाद। देखो सर आठ बटा बीस हो जाता है, सॉरी आठ बटा पच्चीस हो जाता है इसका फ्रैक्शन वैल्यू। कैसे आठ बटा पच्चीस? जब भी बत्तीस दिखा मेरे को चार से डिवाइड करना था, चार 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 बत्तीस कितना होता है सर? चार आठ बत्तीस होता है और चार पच्चीस सौ, तो आठ बटा पच्चीस फ्रैक्शन वैल्यू। तो सर इसका पच्चीस में आठ का प्रॉफिट लगाना है, तो सर कितना होता है सर? सर आठ पाँच कितना हो जाएगा सर तेरह, तो गुना तैंतीस अपन पच्चीस करना है। अब सर पच्चीस से काटोगे फिर जाके पच्चीस चौके सौ होगा सर, चार तीन बारह गुना करोगे अठारह के साथ कितना होता है सर? अठारह के साथ बारह गुना करोगे फिर जाके ग्यारह से गुना करोगे, हाँ सर ग्यारह से गुना करेंगे। सर देखो एक चीज़ वैल्यू देख के पता चल जा रहा है कौन कौन सा ग्यारह से है, सात दो नौ छः तीन नौ, ये ग्यारह गुना है, आठ दो दस, ये भी आठ दो दस। सर पता नहीं ये थोड़ा सा दिक्कत दे रहा है, क्यों दिक्कत दे रहा है? देखो सर एक चीज़ आठ चौके बत्तीस और तीन दूना छः, लास्ट में छः होगा सर, पाँच पाँच दो कितना होता है सात और छः चार दस, ये नहीं होगा, नौ दो ग्यारह और छः चार दस, ये भी नहीं होगा, तो ये आंसर होना अनिवार्य है आपके लिए। ये थोड़ा सा ट्रिक लगाते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए किस तरीके से इस क्वेश्चंस को कैलकुलेशन करना पड़ता है। गुना कर लेते हैं, ठीक है सर। अठारह चौके कितना होता है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू गुना तीन कितना होता है तीन दूना छः, सात सात तीन इक्कीस, ठीक है दो सौ सोलह, तो दो सौ सोलह के ग्यारह गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा छः सात तीन दो, तो two three seven six is the correct answer. ग्यारह गुना करने का तरीका हमने सिखा दिया था, आपको याद है ना? अगर नहीं है तो बताइए कमेंट सेक्शन में, मैं देखता हूँ, आपको सिखा देता है, ठीक है। ये हमारा Telegram channel का लिंक है at the rate of S S C mathon, जो अभी अभी क्लास में जुड़े हो जाके ज्वाइन करो। और क्या करना है और कुछ नहीं करना है, वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। बार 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 पीडीएफ जो पूछते रहते हो उसके लिए यही आंसर है। मैं दिखा देता हूँ, बीच बीच में दिखा दे रहा हूँ, नीचे भी चल रहा है फिर भी नहीं दिखता है। अच्छा अगर आपको कोई डाउट डाउट आता है तो क्या करते हो?
मेरे, मैंने आपके लिए एक सोल्यूशंस निकाला है कि आप exam portal ssc mathon at the rate of Gmail dot com में टाइप करके भेजो भाई, मेरे फोटो मत भेजना। फोटो भेजोगे तो टाइप होने में टाइम लगेगा, फिर जाके ऐसा मत करना कि सर लेट करके आप दे रहे हो सोल्यूशंस। फोटो भेजना मत, आप टाइप करके भेजो, मैं तुरंत आपको सोल्यूशंस करवा दूंगा। ठीक है, यहाँ तक सही है या फिर कोई दिक्कत है इसमें? आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो ये क्या दिया हुआ है, SSC MTS 2019 का क्वेश्चन है। द प्रॉफिट इज 20%। अच्छा, if the profit is 20% of selling price, मतलब सेलिंग प्राइस के प्रॉफिट है 20%, then find the profit is what percent of the cost price. अच्छा ठीक है, 20% ऑफ द सेलिंग प्राइस मतलब सर 100 रुपये का सामान अगर बेच रहे हो, एसपी अगर 100 रुपये है, प्रॉफिट कितना हुआ, 20 हुआ, इसका 20% बराबर 20 हुआ। सर सीपी कितना हुआ, सर सीपी हो गया सर 100 माइनस 20 बराबर 80 हुआ। ठीक है, तो 20 80 के कितना प्रतिशत होता है, 20 बटा अस्सी गुना 100, सर दो चौका आठ, तो 25% आ जाता है, चार पच्चीस सौ, ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चंस दूसरे तरीके से पहले पूछे जाते थे कि अगर प्रॉफिट एसपी के ऊपर 50% है तो सीपी के ऊपर प्रॉफिट कितना है वो निकालो। एक ही एक, एक ही टाइप का क्वेश्चन है ये। ट्रेंडिंग मतलब मैं आपको जब बोलता हूँ कि प्रीवियस ईयर 1999 से कर लिया करो, तब जाके आपको लगता है गलत बोल रहे हो। यहाँ पे देखो ये 1999 का क्वेश्चंस को रिपीट कर रहा है। आपको जितना सारा देखना प्लेलिस्ट में है, मैंने प्रीवियस ईयर के एसएससी का जितना सारा है लगभग लगभग 8-9 चैप्टर के एक साथ कंपाइल करके सुबह छः बजे, सॉरी सुबह 8 बजे के आसपास आपका मिल जाता है। 10-12 क्वेश्चन दिया जाता है हर रोज़, आप जाके चेक करो, एक बार प्लेलिस्ट चेक करो, वहाँ पे सारे के सारे मिल जाएगा। अगर बोलोगे तो प्लेलिस्ट भी स्क्रीन पे दिखा देंगे, ठीक है, लेकिन उतना टाइम नहीं होगा क्योंकि आपका भी टाइम नहीं है, अभी टाइम ख़राब नहीं करता है। तो चलिए देखते हैं तुरंत हम लोग आगे की कार्रवाई शुरू किया जाए। देखो SSC MTS 6 अगस्त 2019 का क्वेश्चन है। If the selling price of an article is 25%, अगर सेलिंग प्राइस है 25% of its cost price, then what will be the loss percentage. तो इसका लॉस परसेंटेज निकालते हैं। देखो selling price of an article is 25% of cost price, ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस के 25% है, तो लॉस कितना हो गया सर? लॉस तो बहुत बढ़िया हो गया। कैसे कितना बढ़िया हो गया? अच्छा देखो ध्यान लगाते हैं, जैसे ध्यान लगाओगे कि अगर सीपी 100 था तो 25 में आप बेच रहे हो, तो लॉस कितना हो रहा है सर? 75 हो जाएगा ना। ये कोई बात हुआ सोचने का? तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो ये भी MTS 7 अगस्त 2019 का क्वेश्चन पूछा हुआ है। The cost price of two article is same, One article among is sold at a profit of 15% and the other sold at a profit of 12%. If the difference between their selling prices is rupees 18, what is the cost price of each article? इन दोनों का सेलिंग प्राइस का डिफरेंस क्या है बोला गया sir, cost price of two articles are same. तो इनका 15 और 12 के बीच का गैप कितना मिल रहा है, 3% का वैल्यू, 3% का वैल्यू बराबर 18, ठीक है। तो 18 के वैल्यू तो 1% का वैल्यू बराबर 6, तो सर दोनों का ही सीपी कितना हो जाएगा सर, 100% का वैल्यू बराबर 600 आ जाएगा। तो दोनों का सीपी कितना करके है सर, 600 करके। कहाँ है ऑप्शन देखो सर, ऑप्शन नंबर डी पे खेल रहा है बाबू, उसको निकालो, निकाल के आंसर मार्क कर दो। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। SSC MTS seventh August 2019 का क्वेश्चन है ये। The difference between the cost price and the selling price of a bat is 180। If there is a profit of 20% then what is the selling price of the bat? अब देखो sir, difference between the cost price and selling price of a bat is 180, ठीक है। तो सीपी और एसपी के गैप कितना है 180। If there is a profit of two twenty percent, मतलब सर 20% का वैल्यू बराबर सर 20% मतलब एक बटा पाँच, तो 5 के ऊपर प्रॉफिट हुआ एक रुपये, मतलब सर छः रुपये होता है सर एसपी। तो एसपी माइनस सीपी क्या हो जाएगा sir, SP minus CP बराबर एक आता है, तो बराबर कितना है 180। हमें क्या निकालना है सर, सेलिंग प्राइस, तो 6 का वैल्यू निकालना है सर, अठारह चौके चौवन, तो कितना हो जाएगा सर पाँच सौ चा-, पाँच सौ चालीस। सर हमने सही किए नहीं, ध्यान लगाओ क्यों सही नहीं हुआ क्यों गलत हुआ, थोड़ा सा समझता है। देखो सर अठारह चौके कितना होता है सर, आठ चौके अड़तालीस, हमने गलत किया कैसे, देखो सर अठारह तीन कर लिए, अठारह चौके कितना होता है सर एक हज़ार अस्सी हो जाएगा सर। कैसे सर, आठ चौके अड़तालीस कैरी फट चार, अच्छे गुना हमने तीन से गुना करके फिर हिसाब कर रहे तो सही किए नहीं किए नहीं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए पे देखो दिया हुआ है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Ajay sold an article for rupees 84 at a loss of 30%. If he sells the same article at rupees 120, then what will be the profit or loss percentage? तो सर ती-, 84 में बेचने पर 30% का लॉस आता है, तो 84 गुना 100 अपन 70 करेंगे तो ये प्राइस आ जाएगा। तो प्राइस ब्रैकेट के हिसाब करते हैं सात एकम सात, सात दूना चौदह, तो 120 ओरिजिनल प्राइस है। अगर वो 120 में बेच रहा है तो कोई प्रॉफिट कोई लॉस ना होने वाली गुरुजी है, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। थोड़ा सा फास्ट करने का कोशिश कर रहे हैं ताकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस थोड़ा सा ज़्यादा बन जाए, आपका प्रैक्टिस भी ज़्यादा हो जाए। SSC MTS seventh August 2019 का क्वेश्चन है, बढ़िया बात है। क्या दिया हुआ है, two article were sold for rupees 2400 each, तो 2400 में बेचा गया शॉपकीपर के द्वारा। The shopkeeper incurred no profit and no loss on the whole transactions. If one of the two articles sold at a profit of 20% then what was the loss incurred in the other article. मतलब क्या बोला गया, दो आर्टिकल को सोल्ड किया गया है, ठीक है, रुपीज़ 2400 ईच में, अच्छा 2400 में बेचा गया।
By the shopkeeper, shopkeeper के द्वारा। तो शॉपकीपर एक incurred no profit and no loss on the whole transactions if one of the two articles sold at a profit of 20%, ठीक है, and there was incurred another article, कितना हो जाएगा sir, then what was the loss incurred on the other article, मतलब दूसरे में कितना लॉस होगा या फिर प्रॉफिट होगा, ये हिसाब करने के लिए बोला गया। देखो सर 2400 में बेचने पर 20% का क्या होता है सर, सोल्ड प्रॉफिट होता है 20% का, तो 20% का प्रॉफिट बराबर कितना हो जाएगा सर, देखो 2400 में 20% का प्रॉफिट हो रहा है बेचने पर, बराबर कितना हो जाएगा सर, सौ बटा एक सौ बीस कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा सर, कितना प्रॉफिट हुआ था, ओरिजिनल सीपी निकालते तो कितना होता है सर, बारह दूना चौबीस तो बीस, तो दो हज़ार रुपये ओरिजिनल प्राइस था, तो प्रॉफिट कितना हुआ चार सौ रुपये का। क्या ये दूसरे सामान में वही चार सौ रुपये का घाटा होना चाहिए? हाँ sir, option number B should be the correct answer. बढ़िया बात। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो M T S seventh August two thousand nineteen का क्वेश्चन है ये, profit earned on a ball is three fifth of the selling price, ठीक है, एस पी के तीन बटा पाँच, बढ़िया है। If the selling price of the ball is one twenty then how much profit earn on this ball, ठीक है। तो सर देखो एक सौ बीस रुपये के ऊपर profit earn on a ball three fifth of the selling price, तो एक सौ बीस का तीन बटा पाँच, और क्या है हिसाब, तो हिसाब करते हैं इसको तीन बटा पाँच से गुना करते हैं तो ख़त्म कहानी, तो पाँच दूना दस, पाँच चौके बीस, तो चौबीस या बहत्तर होता है, सेवेंटी टू रुपये का प्रॉफिट था। Option number one is the correct answer. ये आपको चकमा देगा कि क्वेश्चन में और कुछ नहीं दिया हुआ है, ये सोचने सोचने में आपको मजबूर कर देगा। इसी कारण से इस टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ रहता है जिसमें कुछ नहीं रहता, आपको लगेगा कुछ ना कुछ है, हम मिस कर जा रहे हैं, ठीक है। S S C M T S seventh August two thousand nineteen का क्वेश्चन है, ध्यान लगाओ क्या दिया हुआ है। The cost price of a cycle is, किसी साइकिल का क्रय मूल्य दिया हुआ है चौबीस हज़ार रुपये, तो यदि लाभ तीस परसेंट है तो विक्रय मूल्य क्या होगा, तो इसका सीपी दिया हुआ है चौबीस हज़ार, उसके ऊपर तीस परसेंट का प्रॉफिट निकालो, तो चौबीस हज़ार गुना तीस बटा सौ कर लेते हैं, हाँ सर सौ कर लिए, तो कट गया कितना होता दो जीरो चार तीन चार तीन बारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन दूना छः कम सेवन, तो बहत्तर से जोड़ लेते तो दो जीरो दो सात चौके ग्यारह तीन, तो three one two double zero is the correct answer, option number D is the correct answer. आप आप इसको एक सौ तीस से भी गुना कर सकते थे, लेकिन मुझे लगा ये करना ज़रूरी था, इसीलिए मैंने आपको ऐसा दिखा दिया, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। S S C M T S eighth August two thousand nineteen का क्वेश्चन है ये। The difference in selling price of an article when sold at fifteen percent profit and seventeen percent loss is rupees ninety six. If it is sold at ten percent profit then what is the selling price. देखो difference between the selling price of an article when sold at rupees fifteen percent profit, मतलब पंद्रह परसेंट प्रॉफिट में आप बेच रहे हो, एंड सेवनटीन परसेंट लॉस में बेच रहे हो, तो सर क्या हो गया, इसको पंद्रह परसेंट में प्रॉफिट में बेच रहे हो आप, इसका सत्रह परसेंट का लॉस में बेच रहे हो, ठीक है। इन दोनों के बीच का गैप कितना हुआ, सात पाँच बारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन, थर्टी टू परसेंट। क्या ये थर्टी टू परसेंट बराबर नाइन्टी सिक्स का वैल्यू है दिया हुआ है? हाँ सर। तो इसका कितना गुना होता है सर, तीन गुना हो रहा है सर, इसका तीन गुना हो रहा है। If it is sold at ten percent profit, मतलब इसको तीन टेन परसेंट प्रॉफिट में बेचना है। अच्छा ठीक है, बहुत बढ़िया सर। बत्तीस परसेंट का वैल्यू बराबर तीन, सॉरी एक परसेंट का वैल्यू बराबर तीन आता है, तो ओरिजिनली प्राइस सीपी कितना हो जाएगा सर, सौ परसेंट का सामान, that is equals to three hundred. इसको कितने में दस परसेंट प्रॉफिट में बेचना है, इसका दस परसेंट कितना होता है, तीस रुपये, तो सामान के प्राइस कितना हो जाएगा सर, सर तीन सौ तीस हो जाएगा। Option number D should be the correct answer. बढ़िया है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये भी S S C M T S eighth August का क्वेश्चन है, थोड़ा सा समझ लेते हैं फिर जाके कोई दिक्कत नहीं आएगा। देखो M T S eighth August two thousand nineteen में पूछे गए थे, क्या बोला गया, mark price of an article is rupees two six double zero which is thirty percent more than the cost price. If the profit is forty five percent then what will be the selling price of the article. मतलब सर, सर सौ के जगह पे आपने एक सौ तीस में प्रिंट कर दिए, तो एक सौ तीस का वैल्यू दिया हुआ है सर छब्बीस सौ, तो एक सौ तीस का दुगना मतलब बीस गुना दिया हुआ है, तो ओरिजिनल सीपी कितना है सर, ओरिजिनल सीपी है दो हज़ार। यहाँ तक हिसाब थोड़ा सा नॉर्मल ही था, तो इसके ऊपर फोर्टी फाइव परसेंट का प्रॉफिट निकालना तो कितना हो जाएगा सर, एक सौ पैंतालीस अपॉन सौ कर लेते हैं, तो गुना गुना हट गया सर, कितना हो जाएगा जीरो, पाँच दूना दस, कैरी फॉरवर्ड वन, चौदह दूना अट्ठाईस कम उनतीस, तो उनतीस सौ रुपये आ जाएगा। Option number D is the correct answer. तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो S S C M T S eight August two thousand nineteen का क्वेश्चन है। The cost price and selling price of an shirt is nine sixty and तेरह सौ नाइन्टी टू रुपीज़। तो सी पी दिया हुआ है नाइन सिक्सटी एंड एस पी दिया हुआ है तेरह सौ वन थ्री नाइन टू, ठीक है। If by way of bargaining a customer can bring the selling price down by ten percent, तो इसका टेन परसेंट घटा देता है, ठीक है। The cost price <coughs> of the cost price, अच्छा ठीक है। Then what is the profit percentage. बहुत ही बढ़िया। यहाँ पे किसका कॉस्ट प्राइस के बारे में बात कर रहे हैं सर, इसका कॉस्ट प्राइस के बारे में बात कर रहे हैं, ये नाइन सिक्सटी के, तो इसका दस परसेंट घटा देता है, तो इसका दस परसेंट बराबर नाइन्टी सिक्स रुपये, तो यहाँ से नाइन्टी सिक्स को हटा देंगे, प्रॉफिट में से नाइन्टी सिक्स को हटा देते तो कितना हो जाएगा सर, सर ये होता है नाइन्टी हट गया, नाइन्टी टू हट गया, तो तेरह सौ से चार हटेगा तो बारह सौ नाइन्टी सिक्स, वन टू नाइन सिक्स। ये कितना है सर, ये न्यू एस पी है, एस पी न्यू।
तो सर कितना प्रॉफिट हो रहा है सर? 960 को हटाते तो छः छः तीन नौ नौ तीन बारह, तो 336 का प्रॉफिट होता है किसके ऊपर? 960 के ऊपर। कितना प्रतिशत? इंटू सौ कर लेते हैं तो कट गया कट गया सर, छः कम छः, छः छः छत्तीस, तो छः पाँच तीस, छः छः छत्तीस, तो चार चौके सोलह, चार एकम चार, चार चौके सोलह, तो चार से दो दूना चार, दो सात चौदह, दो से काटेंगे तो दो पाँच दस, सात पाँच पैंतीस, तो पैंतीस परसेंट का प्रॉफिट होता है। कहाँ है ऑप्शन? ऑप्शन नंबर देखो B is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें? आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो S S C M T S eight August two thousand nineteen का क्वेश्चन है ये, समझते हैं थोड़ा सा क्या दिया हुआ है देख लेते हैं। The cost price of an article is six by seven of its selling price. ठीक है, सीपी क्या दिया हुआ है? सीपी इक्वल्स टू छः बटा सात S P. What will be the profit और loss percentage? Sir S P upon C P हम लोग निकाल लेते हैं तो क्या हो जाएगा sir? Sir S P upon C P सात बटा छः, तो प्रॉफिट ही हुआ ना, छः सी पी था सात एस पी है, तो कितना प्रॉफिट होता है एक किसके ऊपर? छः के ऊपर, कितना प्रतिशत? इंटू सौ। सर छः के ऊपर इतना मतलब सर सोलह दशमलव छः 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 प्रॉफिट, तो ठीक कितना? Option number C is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें? आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। ये जो फ्रैक्शन वैल्यूज़ है इनको थोड़ा सा हिसाब आप, आप जुबानी तरीके से करने का कोशिश कीजिए, फिर दिक्कत नहीं आएगा। इसका एक चार्ट दे देंगे मैं, कहाँ पे दे दूंगा आपको, ये मैं दे दूंगा Telegram channel पे, कहाँ पे, ये देखो लिंक दिया हुआ है, इसमें ज्वाइन कर लो, S S C mathon at the rate of Gmail dot com. ये अलग बात है, ए, sorry exam portal S S C mathon at the rate of Gmail dot com पे आप डाउट भेजो। और ये जो ssc mathon है ये at the rate of S S C mathon देखो नीचे लिंक चल रहा है, उसमें आप ज्वाइन कर लो, ठीक है, तो वहाँ पे मिल जाएगा आपको वो चार्ट। देखो the profit earned on an article is twenty percent, twenty five percent. If the profit is calculated on the selling price then what will be the profit percentage. देखो अगर सीपी, अगर सीपी सौ था तो प्रॉफिट परसेंटेज ट्वेंटी फाइव परसेंट लगा रहे हो, मतलब एसपी कितना है सर? एक सौ पच्चीस है। प्रॉफिट कितना है सर? पच्चीस रुपये का प्रॉफिट है। अभी हिसाब करने के लिए किसके ऊपर बोला गया सर? एसपी के ऊपर। तो पच्चीस हिसाब करेंगे एक सौ पच्चीस के ऊपर, कितना प्रतिशत इंटू सौ, तो पच्चीस पाँच में एक सौ पच्चीस, पाँच दूना दस, तो बीस परसेंट आता है। ये सबका रट चुका है, इतना मतलब क्वेश्चन इतना बार पूछे गए थे ये क्वेश्चंस कि ये सब में मतलब जुबानी तरीके से सबका रट चुका है, ठीक है। ये बीस परसेंट ही होता है। ये S S C M T S eight August two thousand nineteen का क्वेश्चन है, थोड़ा सा समझते हैं फिर जाके आगे बढ़ते हैं। देखो क्या दिया हुआ है, the ratio of the S P to the cost price of a transaction is four is to five, ठीक है। एस पी और सी पी में रेशियो दिया हुआ है फोर इज टू फाइव, तो सर घाटा हुआ ना? हाँ सर घाटा हुआ। The selling price is eighty, then how much is loss? Sir S P के वैल्यू एट्टी है, मतलब फोर रेशियो के वैल्यू बराबर एट्टी है, एक रेशियो के वैल्यू बराबर चार दूना बीस, ठीक है। तो बीस रुपये एक रेशियो के वैल्यू, तो देखो इन दोनों का गैप कितना है, एक रेशियो ही है, तो एक रेशियो बराबर बीस रुपये, तो लॉस कितना होता है सर? बीस रुपये का। Option number C is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
ये S S C M T S ninth August two thousand nineteen का क्वेश्चन है, क्या दिया हुआ है समझते हैं थोड़ा सा। The cost price of a pair किसका, शूज़ का, बारह हज़ार रुपये दिया हुआ है, ठीक है, बढ़िया है, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। Shoes such that after allowing a discount of sixteen percent the shopkeeper what should be the marked price। देखो सीपी दिया हुआ था बारह हज़ार, तो उसका मार्क प्राइस कितना बनाया जाए कि उसके ऊपर छूट देने के बाद कितना सोलह परसेंट डिस्काउंट देने के बाद बारह परसेंट का प्रॉफिट आता है। ये एकदम हिसाब नॉर्मल होता है, इसको आप फ्रैक्शन में करें किसी में भी करें, मेरे को बात है अलग बात लगता है। कैसे, बारह हज़ार ये सीपी है, ठीक है, इसके ऊपर बारह परसेंट का प्रॉफिट आना है, मतलब सर एक सौ बारह बटा सौ। आपके एसपी के ऊपर कितना परसेंट डिस्काउंट दे रहा हो, सोलह परसेंट, मतलब सर एट्टी फोर बटा हंड्रेड। तो ख़त्म कहानी, सौ सौ कट गया, तो एसपी क्या हो जाएगा बारह हज़ार गुना एक सौ बारह अपॉन एट्टी फोर, चार दूना आठ, चार एकम चार, चार तीन बारह, तो तीन हज़ार आता है, तो तीन से काटते तो कितना होता है तीन सात इक्कीस, सात एकम सात, सात छः बयालीस, तो सोलह हज़ार इज़ द करेक्ट आंसर आपका original price. Option number B should be the correct answer, ठीक है। ये मार्क्ड प्राइस होना चाहिए कितना, सोलह हज़ार रुपये। अगर इतना में आपको समझ में नहीं आ रहा तो दिक्कत हो जाएगा। कैसे दिक्कत हो जाएगा कि ये बेसिक सा चीज़ आपको समझ में नहीं आ रहा है। अगर आ रहा है तो एक काम करो, इसको करने का तरीका क्या है सर, आप जल्द से जल्द सॉल्व करो, सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में बताते रहो कितना आपका आंसर आ रहा है, ठीक है। अगर मैच कर जा रहा है तो बढ़िया है, अगर नहीं मैच कर रहा तो फिर जाके एक बार चेक कर लो सही से। देखो ये M T S ninth August two thousand nineteen का क्वेश्चन है, ज़्यादा नहीं, एम टी एस का खत्म हो जाएगा, अभी फिर से सीजीएल स्टार्ट हो जाएगा। सूर्य मार्क के आर्टिकल को चालीस percent above its cost price, तो सर अगर सौ रुपये का सामान तो एक सौ चालीस में मार्क कर लिए, हाँ sir. He sells after allowing a discount of fifteen percent the profit percentage of the article, इसके ऊपर पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है सर, इसका पंद्रह परसेंट हिसाब करना आसान है, हाँ सर हिसाब कर लेंगे, कितना हो जाएगा सर, पाँच दिया पंद्रह, पाँच दूना दस, दो सात चौदह, सात तीन इक्कीस रुपये का डिस्काउंट दे रहा है। चालीस के ऊपर इक्कीस का डिस्काउंट मतलब सर कितना हो जाएगा, एक सौ उन्नीस में बेच रहा है, सौ रुपये का सामान को एक सौ उन्नीस में बेच रहा है, मतलब प्रॉफिट कितना हो रहा है, option number C should be the correct answer. उन्नीस रुपये का, उन्नीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। जब देखा जाए कि इस टाइप का फ्रैक्शन वैल्यू दिया हुआ है कि परसेंटेज वैल्यू कि थोड़ा सा बड़ा बड़ा है, तो उसको क्या करना है, उसको किसी भी तरीके से परसेंटेज और फ्रैक्शन वैल्यू में कन्वर्ट नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, उसमें आसानी से हो जाता है, ठीक है। देखो sir, if twenty percent of the goods are sold at fifty percent profit, forty percent of the goods are twenty percent loss and twenty percent of the goods are five percent loss, the remaining at no loss और no profit, then overall profit percentage. ये बहुत ही बेहतरीन सा सवाल है, ध्यान लगाओ। हम क्या कर रहे हैं कि टोटल सामान, सामान टोटल सौ पकड़ ले रहे हैं, ठीक है, और सौ का प्राइस था सौ, सामान टोटल सौ पकड़ ले रहे हैं, सौ का प्राइस था सौ, तो बीस percent of the goods are sold at fifty percent profit. तो ट्वेंटी सामान कितने में बेचा सर? फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट में बेच लिया। मतलब सर ट्वेंटी सामान का प्राइस था बीस, उसका फिफ्टी परसेंट मतलब दस होता है, तो तीस में बेच दिया। ये प्रॉफिट कितना हो रहा है सर? प्रॉफिट और प्रॉफिट और लॉस निकालना, ओवरऑल प्रॉफिट निकालना है, तो ये प्रॉफिट का हिसाब करते हैं सर, कितना होता है सर प्रॉफिट? दस रुपये का प्रॉफिट। अच्छा ये एस, ये सीपी है और प्रॉफिट बीस है और ये प्रॉफिट है, ठीक है, ये चार्ट बना लेते हैं। अब देखो ध्यान लगाते हैं, दूसरे में समझते हैं। दूसरे केस में कितना बोले क्या, forty percent of the goods, तो चालीस सामान गुड्स का कितना था सर? चालीस था, तो चालीस गुड्स कितना में बेच रहे हो सर? चालीस गुड्स बेच रहे हो, प्राइस कितना चालीस है, तो उसको कितना में बेच रहे हो सर? ट्वेंटी परसेंट लॉस में, तो इसका ट्वेंटी परसेंट बराबर कितना होता है सर? चालीस गुना बीस, चालीस गुना बीस अपन सौ, तो कितना होता है? चार दूना आठ हो जाएगा, ठीक है, तो आठ रुपये का लॉस। देखो सर प्रॉफिट और लॉस ये लिखना था, आठ रुपये का लॉस माइनस दे दिए, तो बीस percent of the goods at five percent loss, तो sir twenty percent of goods twenty रुपये, तो पाँच दूना दस कितना होता है सर? सौ होता है, तो एक रुपये का लॉस में। And remaining and no loss no profit, तो रिमेनिंग को छोड़ ही देता है, टोटल प्रॉफिट निकालता है कितना होता है? दस माइनस आठ माइनस एक, मतलब कितना है सर? दस माइनस आठ माइनस एक, मतलब सर एक रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। किसके ऊपर? टोटल सामान का प्राइस कितना था सर? सौ रुपये सामान था, तो एक रुपये सौ रुपये के ऊपर प्रॉफिट हो रहा है, कितना प्रतिशत इंटू सौ कर लेते तो कितना आ जाएगा सर? हंड्रेड परसेंट में हंड्रेड रुपये में एक, एक रुपये बराबर एक परसेंट होता है। Option number D is the correct answer, ठीक है। ये तरीका होता है इस टाइप का क्वेश्चन को करने का, नहीं तो इतना बड़ा हो जाएगा कि पागल बन जाओगे, फिर जाके दिक्कत हो जाएगा। हमें खाली प्रॉफिट और लॉस ही निकालना है और कुछ नहीं निकालना। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। देखो ये भी एमटीएस वाला क्वेश्चन पूछ लिए। एमटीएस वाले क्वेश्चन में क्या दिया है? A trader gain 25% allowing an article for rupees twenty four hundred after selling an article, sorry allowing नहीं, गेन करता है 25% जिसको 2400 में बेचने पर 25% का वैल्यू कितना होता है सर? 25 बराबर एक बटा चार, मतलब चार के ऊपर एक रुपये का प्रॉफिट लगा के पाँच रुपये एस पी है, तो पाँच रुपये एस पी बराबर यहाँ पे चौबीस सौ दिया हुआ है, चार रुपये एस पी बराबर सी पी क्या हो जाएगा सर? सी पी हो जाएगा चार रुपये, तो अपन फाइव गुना चार, ठीक है। पाँच रुपये प्रॉफिट कर रहे हो तो कितना होता है सर? अपन इंटू फाइव अपन चार करेंगे तो सर पाँच से काटेंगे तो कितना होता है? पाँच चौके बीस, पाँच आठ चालीस, तो चार सौ अस्सी गुना चार कितना हो जाएगा सर? चार सौ अस्सी गुना चार करेंगे तो सर चार सौ अस्सी गुना चार करेंगे तो यह आ जाता है चार आठ बत्तीस कैरी फोर तीन चार चौके सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस सौ बीस रुपये। सर इसी उन्नीस सौ बीस रुपये वाले सामान को कितने में बेच रहे हो सर? इक्कीस सौ साठ में बेच रहे हो। देखो if he had sold at article for rupees इक्कीस सौ साठ then what would be the profit और लॉस परसेंटेज। इक्कीस सौ साठ में बेच रहे हो मतलब प्रॉफिट होगा, तो लॉस वाले को हटाओ, नीचे वाले आंसर आ जाएगा। कितना कितना प्रॉफिट हो रहा है देखो ये चालीस होता है, उन्नीस दो इक्कीस होता है, दो सौ चालीस का प्रॉफिट हो रहा है किसके ऊपर, उन्नीस सौ बीस के ऊपर कितना प्रतिशत, इंटू सौ, तो कट गया कट गया सर, चार चार चौके सोलह, चार आठ बत्तीस सर, अच्छा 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 ठीक है, तो ये गुना चार कर लेते हैं, ध्यान लगाओ हमने इसको काटने गए तो चार गुना कर लिए, चौबीस दूना अड़तालीस होता है, तो चार दूना आठ, तो किसी का आठ बराबर कितना होता है सर, सौ बटा आठ बराबर साढ़े बारह प्रतिशत का प्रॉफिट होता है। Option number C should be the correct answer. इस टाइप से आप प्रैक्टिस करते करते फ्रैक्शन वैल्यू आपका रट जाएगा, फिर जाके कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। खाली रटना है और कुछ नहीं करना है, इसमें प्रैक्टिस में ही रटना है, ऐसा नहीं बैठे बैठे आ, ऐसा करके मुंडी हिला हिला के आप प्रैक्टिस कर रहे हो, ऐसा नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ। देखो ये M T S thirteen August two thousand nineteen का क्वेश्चन है। The cost price of an article is four eighty rupees, तो चार सौ अस्सी में बेचा गया, सी पी है, सॉरी सी पी दिया हुआ है। If it is sold at twelve point five percent profit then what will be its selling price. Sir बारह दशमलव पाँच प्रतिशत का वैल्यू कितना होता है सर, एक बटा आठ, मतलब आठ रुपये का सामान को आप नौ रुपये में बेच रहे हो, एक रुपये का प्रॉफिट हो रहा है ना इसके ऊपर, हाँ सर। तो सर आठ रुपये बराबर चार सौ अस्सी दिया तो कितना होता है सर, इसका साठ गुना हो रहा है, आठ सौ अड़तालीस। तो सर नौ रुपये में बेच रहे हो, मतलब एस पी नौ रुपये, तो नौ गुना साठ कितना होता है, नौ चौके चौवन, पाँच सौ चालीस हो जाएगा। कहाँ ऑप्शन नंबर सी पे देखो दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कितना कैसा दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या हुआ, A buys a water cooler at a price and sell at some price and sell it to B at twenty percent profit. तो ए क्या करता है, एक वाटर कूलर खरीदता है जिसको बीस परसेंट प्रॉफिट में बेचता है। B sells it to C at ten percent profit. अच्छा ठीक है, बी क्या करता है, ये बीस परसेंट टेन परसेंट प्रॉफिट में बेचता है। If C bought it rupees six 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 then find the cost price of B. अच्छा ठीक है, बड़े बहुत बढ़िया। तो ए से हम लोग बी तक जाएंगे कितने में सर, बीस परसेंट प्रॉफिट में। अब बी से सी तक जाएंगे हम लोग कितने में सर, टेन परसेंट प्रॉफिट में, ठीक है। देखो ध्यान लगाओ, ये six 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 after allowing, after getting a profit, ठीक है। मतलब सर ये दिख के देख के लग रहा है कि दस परसेंट का प्रॉफिट लगाने के बाद मतलब एक सौ दस हो जाएगा, एक सौ दस बटा सौ। तो बी के जो सी पी थे उसके ऊपर एक सौ दस बटा सौ लगा के हमें कितना मिल गया, सी मिल गया। तो सी बराबर कितना, छः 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 गुना सौ बटा एक सौ दस कर देंगे लेंगे तो हम लोग का आंसर आ जाएगा। हाँ सर, तो जीरो जीरो कट गया, तो ग्यारह छः छाछठ, तो ग्यारह छः छाछठ, तो सिक्सटी सिक्स हो जा रहा है। तो सिक्सटी सिक्स गुना हमें क्या करना है, सॉरी ये गलत लिखे सर, सिक्स जीरो सिक्स होगा, तो सिक्सटी सिक्स सिक्स जीरो सिक्स होगा, क्यू सिक्स जीरो सिक्स, देखो ग्यारह छः छाछठ जीरो डिवाइड नहीं हो रहा, ग्यारह छः छाछठ, ठीक है। तो सिक्स जीरो सिक्स जीरो आ जाएगा इसका प्राइस, सिक्स जीरो सिक्स जीरो आ जाएगा इसका प्राइस, मतलब बी को सिक्स जीरो सिक्स जीरो रुपये दे के खरीदना पड़ा था। Option number B is the correct answer. B के लिए बी आंसर है और कुछ नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
ये S S C M T S thirteen August two thousand nineteen का क्वेश्चन है। ये क्या दिया हुआ है, Pratik sold his pen at a profit of rupees eleven. He calculated the profit percentage on selling price and found 25% of the cost price of the pen. मतलब the cost price of the pen is, sorry, the cost price of the pen is, there was a selling price I found it, it is be 25%, ठीक है। सेलिंग प्राइस के ऊपर 25%, sir 25% बराबर 100 दिया हुआ है, 25% बराबर 11 दिया हुआ है, तो sir एसपी कितना हो जाएगा sir, 100% के वैल्यू बराबर एसपी है, तो 44 एसपी है। Sir 44 किसी का 25% प्रॉफिट होने के बाद, या फिर बोल सकते हो ग्यारह रुपये का प्रॉफिट होने के बाद, ये 25% को छोड़ देता है। अभी किसी का सीपी के ऊपर ग्यारह रुपये का प्रॉफिट हुआ तब जाके 44 आया, तो उसका सीपी कितना हो जाएगा sir, sir CP हो जाएगा 33 हो जाएगा, 44 minus eleven that is equals to 33। ये बात आपको समझ में आया तो फिर दिक्कत नहीं है, एक नंबर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका आंसर। फिर नहीं तो दिक्कत है, फिर जाके चेक करो एक बार, फिर से समझो, फिर जाके आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। देखो फिर से एमटीएस वाला 13 अगस्त 2019 का क्वेश्चन आ गया। क्या दिया हुआ है, if an article is sold for rupees 23% profit instead of 14% profit then the profit would be 189 more. अब देखो sir 14% प्रॉफिट था, एक ही तरफ ग्राफ होगा, फिर जाके 23% प्रॉफिट लगाया आपने, तो इन दोनों के बीच का गैप कितना है sir, 9 है। Sir 9% का वैल्यू बराबर 9% का वैल्यू बराबर आपको दिया हुआ sir 189, तो sir 1% या फिर 100% का वैल्यू क्या हो जाएगा sir, what is the cost price, नौ नौ दूना अठारह, नौ कम नौ, तो sir इक्कीस सौ रुपये सौ परसेंट का वैल्यू आ जाएगा sir इक्कीस सौ रुपये। Option number A is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करता नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The ratio of the cost price and selling price of an article is C is to D. If D is 150% of C, then the percentage of the profit on cost price is. देखो देखा लिखा लिखा हुआ है, देखो sir cost price and selling price, तो CP and SP क्या दिया हुआ है sir, C और D दिया हुआ है। C को अगर हम लोग 100 ले ले समझने के आसानी के लिए, if D is 150% of C, तो 100 गुना 150 बटा सौ that is equals to selling price, तो sir कट गया, कितना होता sir 150, ठीक है। तो हमें क्या दिया हुआ है sir, cost price profit on cost price, percentage of profit on cost price, तो प्रॉफिट कितना हो रहा है, ये तो एसपी है sir, सीपी क्या कितना है sir, 100 है, तो sir प्रॉफिट कितना हो रहा है 50 हो रहा है, किसके ऊपर 100 के ऊपर कितना प्रतिशत, इंटू 100, खत्म कहानी, 50% is the correct answer. Okay, कोई दिक्कत है? तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A man bought 3 articles for 300 rupees each. He sold the articles respectively 15% profit, 10% profit and 15% loss. The total percentage of the profit he earned or loss he earned. ये CHSL वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। देखो ध्यान लगाओ, अगर तीन हज़ार रुपये सभी में, तीन हज़ार रुपये में सभी में मतलब सीपी है सभी का, तो एक चीज़ बताओ, इसके ऊपर पंद्रह परसेंट प्रॉफिट किसी में लगा रहे हो, दस परसेंट प्रॉफिट उस फिर से लगा रहे हो दूसरे सामान में, और पंद्रह परसेंट लॉस लगा रहे हो, तो टोटल नेट इफेक्टिव प्रॉफिट और लॉस कितना लगा रहे हो, दस परसेंट। तो इसके ऊपर दस परसेंट का प्रॉफिट लगा रहे हो, बराबर तीन सौ रुपये आ जाएगा ना। तो कितना हो जाएगा सर, तीन हज़ार रुपये के ऊपर दस परसेंट का प्रॉफिट अपन हंड्रेड हिसाब करते हैं तो कितना हो जाएगा, कटेगा तो कितना आएगा, तीन सौ रुपये। तो तीन सौ रुपये आ रहा है। The total percentage of the profit he earn, तो ये तीन सौ रुपये किसके ऊपर निकाले सर, तीन हज़ार के ऊपर नहीं सर, नौ हज़ार के ऊपर। कैसे नौ हज़ार के ऊपर, देखो ध्यान लगाते हैं, टोटल सामान के प्राइस कितना है, तीन तीन हज़ार, तीन हज़ार करके तीन सामान का नौ हज़ार, तो तीन हज़ार के ऊपर नौ हज़ार, तीन सौ के ऊपर सॉरी नौ हज़ार के ऊपर तीन सौ रुपये का प्रॉफिट कितना हो जाएगा सर, जीरो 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 कट गया, तो ये जीरो ये जीरो कट गया, ये जीरो कट गया सर, तीन तिया नौ होता है सर, दस बटा तीन परसेंट प्रॉफिट आएगा, दस बटा थ्री परसेंट प्रॉफिट आएगा। खत्म कहानी, option number B is the correct answer. देखो सर कोई दिक्कत है इसमें, आशा करता नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये एसएससी एमटीएस फिर से आ गया, फोर्टीन अगस्त टू थाउजेंड नाइनटीन का क्वेश्चन, ठीक है। देखते हैं क्या दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ है, थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखो ये शॉपकीपर अर्न करता है कितना, ये शॉपकीपर गेन करता है कितना सर, चार सौ परसेंट ऑन ए ट्रांजैक्शन, ठीक है, चार सौ परसेंट गेन करता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। If the cost price increases hundred percent and there is no change in the selling price, then find the ratio between new profit and selling price. ध्यान लगाते हैं सर, पहला सीपी कितना था सर, सौ पकड़ लेता है, चार सौ परसेंट का गेन होता है, मतलब हंड्रेड के ऊपर गेन हुआ कितना, चार सौ रुपये का गेन हुआ, तो सर एसपी कितना बन गया सर, एसपी बन गया पाँच सौ रुपये। देखो ध्यान लगाते हैं, ये सीपी था, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो बढ़िया बात, अब देखो सर क्या बोला गया है सर, अगर कॉस्ट प्राइस इंक्रीज करता है हंड्रेड परसेंट सर, इसका हंड्रेड परसेंट इंक्रीज मतलब सर टू हंड्रेड बन गया, एसपी में कोई चेंजेस नहीं है। Then find the ratio between new profit and selling price. New profit कितना हुआ सर, तीन सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ, और सेलिंग प्राइस कितना है सर, पाँच सौ रुपये है, तो रेशियो कितना हो जाएगा, तीन इस टू पाँच। कहाँ पे दिया हुआ है sir, option number C is the correct answer. देखो ओके सर, तो चलते हैं देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, एक बार इसको सेव कर लेते हैं। देखो क्या दिया हुआ है, if the selling price of an article is three four times of its cost price, मतलब सर इसके कॉस्ट प्राइस का तीन बटा चार, ठीक है, द प्रॉफिट और लॉस परसेंटेज क्या कैसे निकालो, बहुत ही बेहतरीन है। देखो sir S P equals to three by four of C P, तो sir S P upon C P क्या हो जाएगा सर, तीन बटा चार, मतलब सर लॉस कितना हो रहा है सर, लॉस हो रहा है कितना सर, एक रुपये का। देखो सर चार रुपये का सामान आप सेलिंग कर रहे हो तीन रुपये में, लॉस हो रहा है एक रुपये, किसके ऊपर, चार के ऊपर कितना प्रतिशत, इंटू सौ, तो चार पच्चीस सौ, तो पच्चीस परसेंट का लॉस होता है। Option number B is the correct answer. कोई दिक्कत आशा करते नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
देखो ये S S C M T S sixteen August two thousand nineteen का क्वेश्चन है, क्या दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ है समझ लेते हैं। Thirty dozens of nuts were brought for rupees one four four triple double zero. If the nuts were sold at packet of five for rupees two fifty then how much profit earned. अब देखो सर तीस डजन के आपने खरीदा तो तीस गुना बारह खरीदा, तो एक पैकेट में अगर पाँच रुपये पाँच करके था तो सर पाँच कितना पैकेट होता है, इतना पैकेट होता है ना, पाँच से डिवाइड कर दो तो गुना ढाई सौ हम कर लेते हैं तो कितना आ जाएगा सर, टोटल प्राइस आ जाएगा। तो सर पाँच पाँच पच्चीस तो कितना आता है पचास गुना तीस, तो पाँच तीन पंद्रह, तो एक सौ पंद्रह सौ गुना बारह तो कितना होता है बारह पाँच साठ, तो तीन जीरो कैरी फॉरवर्ड चार छः, बारह कम बारह, बारह छः अठारह, तो सर कितना होता है सर एटीन थाउजेंड। ओरिजिनली कितना आया सर चौदह हज़ार चार सौ था प्राइस, तो प्रॉफिट कितना हुआ सर, प्रॉफिट हुआ सर चौदह हज़ार चार सौ को हटाते हैं तो कितना आ जाएगा सर, सर ये छः सौ आता है, चार एक कम पाँच तीन आठ, तो छत्तीस सौ रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। Option number B is the correct answer. ठीक है, कोई दिक्कत आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ था। ये S S C M T S sixteen August two thousand nineteen का क्वेश्चन है, क्या दिया हुआ है, an article was sold for rupees five hundred, article को सोल्ड किया गया पाँच सौ रुपये में। The selling price was ten percent less, selling price ten percent less होता है, ठीक है। Then the profit would be twelve point five percent, find the cost price of the article. इसको लेस करता है दस परसेंट से तो कितना हो जाएगा सर चार सौ पचास। तब भी जाके बारह दशमलव पाँच परसेंट, बारह दशमलव पाँच परसेंट का मतलब क्या होता है सर एक बटा आठ, मतलब सर आठ रुपये के सामान को नौ रुपये में बेच रहे हो सर, नौ बटा आठ एस पी और सी पी का रेशियो नाइन अपॉन एट होता है। तो सर ये एस पी है तो सी पी कितना हो जाएगा सर आठ अपन नौ से गुना कर लो सर, नौ पाँच पैंतालीस, तो पचास गुना आठ पाँच आठ चालीस, तो चार सौ रुपये है, ठीक है। तो sir find the cost price of the article कितना हुआ सर, हमने सीपी को निकाल लिया और फिर क्या ढूंढने के लिए जा रहे हो, option number C is the correct answer, चार सौ रुपये। कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। सर एक ही क्वेश्चन है, देखो सर ये एमटीएस का क्वेश्चन है, पिछला क्वेश्चन देखो नट्स वाला वो भी एमटीएस का था, फिर से नट्स वाला दे दिया, इसीलिए बोला जाता है कि रिव्यू एक बार देख लिया करो, जो क्वेश्चन आ रहा है रिपीट होता है, इसी कारण से आ, क्या बोलता है कट ऑफ भी इंक्रीज हो जाता है। देखो तीस डजन नाट खरीदा कितना वन फोर फोर जीरो जीरो में, thirty two packets of nut, twenty nuts in each packet were purchased for rupees five six seven five seven six double zero, ठीक है। If the nuts are combined and sold in a packet of rupees five for rupees four thirty two, then the find the profit percentage, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखो सर तीस डजन नट्स खरीदा गया एक सौ चवालीस वन फोर्टी फोर जीरो जीरो में। अब बत्तीस पैकेट्स ऑफ नट्स, तो बत्तीस गुना बीस, थर्टी टू गुना बीस, ओह क्या कर रहे हो सर, थर्टी टू गुना बीस इतना पैकेट कहाँ गया, थर्टी टू गुना बीस इतना कर, इतना टोटल खरीदा कितना में sir, five seventy six double zero में, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब समझते हैं, थोड़ा सा हिसाब लगाते हैं सर। टोटल कितना नाट्स खरीदा गया सर, तीस गुना बारह प्लस थर्टी टू गुना बीस, तो बारह तिया छत्तीस, तीन सौ साठ और बत्तीस गुना चौंसठ, चार छः सौ चालीस, तो गुना करते तो थाउजेंड नाट्स खरीदा गया था। कितना, वन थाउजेंड नाट्स खरीदा गया था, ठीक है। अगर वन थाउजेंड नाट्स आप, आपने खरीदा तो सर समझो एक बात, क्या हुआ सर, ये थाउजेंड नाट्स है, हाँ। अब टोटल सीपी कितना पड़ा, पाँच हज़ार सात सौ साठ, sorry fifty seven thousand six hundred plus one four four double zero, तो इनको जोड़ते हैं तो कितना होता है, छः चौके दस, कैरी फॉरवर्ड वन, सात चार ग्यारह एकम बारह, कैरी फॉरवर्ड वन, पाँच एकम छः एकम सात, सेवेंटी टू थाउजेंड में बेचा, सीपी खरीदा, सॉरी थाउजेंड का प्राइस कितना हुआ, सेवेंटी टू रुपये, थाउजेंड सॉरी एक नाट का प्राइस कितना हुआ, सेवेंटी टू रुपये, ठीक है। आप इस तरीके से भी कर सकते हो, नॉर्मली कर सकते हो। कैसे, देखो फाइव नाट्स खरीदता है फोर थर्टी टू में, सॉरी बेचता है फोर थर्टी टू में, तो यहाँ पे फाइव नाट खरीदा कितने में सर, पाँच दूना दस, पाँच सात पैंतीस, तीन सौ पचास, तीन सौ साठ में। कितने में सर, एक का प्राइस सेवेंटी टू निकला था, पाँच नाट्स के प्राइस कितना निकलेगा, पाँच दूना दस, कैरी फॉरवर्ड वन, पाँच सात पैंतीस एकम छत्तीस, तीन सौ साठ में। तो इनका प्रॉफिट कितना हुआ सर, तीन सौ साठ के ऊपर प्रॉफिट लगा रहे हो कितने में सर, तीन सौ साठ के ऊपर चार सौ बत्तीस, तीन सौ साठ हटाते तो कितना हो जाएगा दो, और छः से कितना होता है सर, छः चार दस तीन सात, तो सेवेंटी टू प्रॉफिट हो रहा है किसके ऊपर, तीन सौ साठ के ऊपर कितना प्रतिशत इंटू सौ, तो छत्तीस दूना बहत्तर सर जीरो आ गया, सर दो से कितना जीरो कट गया, छोड़ो तो बीस आता है, तो बीस परसेंट का प्रॉफिट लगा रहा है। Option number C is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करते कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। ये M T S sixteen अगस्त टू थाउजेंड नाइनटीन का क्वेश्चन है ये। The cost of two bikes is rupees forty thousand each, one of them sold for rupees forty eight thousand, at what price should the second bike be sold that total gain twenty five percent can be obtained. अब देखो ध्यान लगाओ, क्या ये अनिवार्य है? हाँ प्राइस ये अनिवार्य है। कैसे? देखो सर चालीस हज़ार के ऊपर आठ हज़ार का ये प्रॉफिट लेके आ गया एक बाइक में, ठीक है, आठ हज़ार का प्रॉफिट पहले बाइक में आ चुका है। ध्यान लगाते हैं थोड़ा सा। अब देखो पच्चीस परसेंट का ओवरऑल गेन निकालना है, तो सर अस्सी हज़ार दो बाइक का प्राइस कितना रहेगा सर, सीपी अस्सी हज़ार, इसके ऊपर पच्चीस परसेंट निकालते तो कितना होता है एक बटा चार, ठीक है, तो एक बटा चार बराबर कितना हो जाएगा सर, एक बटा चार ही लिखते हैं, एक बटा चार, तो चार दूना अस्सी, तो बीस हज़ार के प्रॉफिट लेके आना है। आठ हज़ार आ चुका है, बचा कितना है सर, बारह हज़ार बचा हुआ है, बारह हज़ार प्राइस लेके प्रॉफिट लेके आना है, किसके ऊपर, चालीस हज़ार के ऊपर। सर चालीस हज़ार के ऊपर प्रॉफिट लेके आना है बारह हज़ार, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा सर, बावन हज़ार, फिफ्टी टू थाउजेंड आ जाएगा। Option number C is the correct answer, ठीक है, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। Option number C is the correct answer. तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
The cost price of an article, किसी आर्टिकल का cost price is rupees one four four zero, one four four zero दिया हुआ है, ठीक है, and its selling price is one eight double zero, तो अठारह सौ रुपये इसका एस पी दिया हुआ है, eighteen hundred. What is the profit percentage, profit percentage क्या हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, देखते हैं सर। सी पी चौदह सौ चालीस अठारह सौ रुपये में बेच रहे हो, कितना प्रॉफिट हो रहा है सर? चौदह सौ चालीस को हटाते हैं तो कितना होता है, चार इधर तीन होता है, चार कम पाँच तीन आठ, तो तीन सौ साठ रुपये। किसके ऊपर हो रहा है तीन सौ साठ रुपये? सर चौदह सौ चालीस के ऊपर हो रहा है, फोर्टीन हंड्रेड सॉरी एक हज़ार चार सौ चालीस के ऊपर। कितना प्रतिशत इंटू सौ कर लेते तो जीरो जीरो कट गया सर। ये नौ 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 चौके छत्तीस होता है सर, ये बारह नौ चौके बारह तीन छत्तीस होता है सर, बारह बारह एक सौ चालीस होता है, तीन चौके बारह, चार पच्चीस सौ। कितना परसेंट का आपका प्रॉफिट हो रहा है सर? पच्चीस परसेंट का। Option number B is the correct answer. ठीक है, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हुआ, कितना क्वेश्चन हुआ आप जरूर काउंट करना, काउंट करके बताना आज के क्लास में कितना क्वेश्चन हुआ है। ठीक है, ये देखो क्या दिया हुआ है, एमटीएस वाले 2019 का क्वेश्चन है, क्या लिखा हुआ है क्या नहीं लिखा हुआ है समझते हैं। The difference between the selling price of an article is one four four zero when it is sold at twelve twenty percent, तो बीस परसेंट प्रॉफिट में सोल्ड किया गया एंड सेवनटीन परसेंट लॉस। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो दोनों के बीच का गैप कितना आता है सर? उधर प्रॉफिट है इधर लॉस है, मतलब thirty seven point five percent total value निकल गया। ठीक है, इधर प्रॉफिट है, इधर ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट है, इधर सर सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट का लॉस है, तो टोटल कितना होता है सर? सर टोटल प्रॉफिट या लॉस कितना आ गया सर? थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, इन दोनों के बीच का गैप। ये वैल्यू बराबर चौदह सौ चालीस दिया हुआ है सर, चौदह सौ चालीस लिख लेते हैं। हाँ सर, सर अब देखो what will be the selling price when it is sold at fifteen percent profit में बेच रहे हो सर, पंद्रह परसेंट प्रॉफिट में बेच रहे हो तब जाके इसका एस पी कितना हो जाएगा सर, क्या हो जाएगा, थोड़ा सा दिमाग लगाता है। देखो सर थर्टी सेवन पॉइंट फाइव के वैल्यू अगर चौदह सौ चालीस दिया हुआ है तो सर ओरिजिनल प्राइस कितना हो जाएगा सर, एक का वैल्यू या फिर सौ परसेंट का वैल्यू, सौ परसेंट का वैल्यू आ जाएगा सर वन फोर फोर जीरो गुना सौ अपॉन थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। इस पॉइंट को हटाते तो और एक जीरो आ जाएगा, पाँच सात पैंतीस और एक कम दो पाँच पाँच पच्चीस, तो सर कितना होता है सर, पाँच से काटेंगे तो पाँच दूना दस और पाँच आठ चालीस, पाँच आठ चालीस। ठीक है, हम इसको क्यों काटे देखो एक बात समझो, इसको काटेंगे तो थोड़ा छोटा हो जाएगा, तो पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ, तो चालीस, तीन से काटेंगे तो तीन नौ सत्ताईस, तीन चौके अठारह, तो नाइन्टी सिक्स गुना चालीस करेंगे ये सी पी आ जाएगा, तो जीरो, छः चौके चौबीस का चार कैरी फॉरवर्ड दो, नौ चौके कितना होता है, नौ चार छत्तीस होता है, तो छत्तीस दूना अड़तीस, तो अड़तीस सौ चालीस हो जाएगा ओरिजिनल प्राइस और सी पी बोल सकते हो। तो इसके ऊपर फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट लगाएंगे तो कितना आ जाएगा सर, एक सौ पंद्रह बटा सौ ये प्राइस आ जाएगा। तो जीरो जीरो काटते तो कितना होता है सर, पाँच दूना दस, एक ग्यारह, पाँच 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 तीन पंद्रह, तो पाँच से पाँच दूना दस, तो दो काटेंगे तो कितना हो जाएगा, दो उन्नीस अड़तीस, दो दूना चार, तो वन नाइन्टी टू गुना तेईस कितना आ जाएगा, लास्ट में छः आ जाएगा sir. Four four one six is the correct answer. ये एकदम यूनिट डिजिट मेथड से हम भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं था। ठीक है, ये जो क्वेश्चन है ये आपके लिए होमवर्क के तौर पे रहेगा। ये क्वेश्चन का आंसर नहीं दिख रहा है, अच्छा इसको कर देते हैं, उसके बाद वाले क्वेश्चन को हम लोग रखेंगे, इसको रखेंगे होमवर्क के तौर पे, ठीक है। देखो क्या दिया हुआ है इसमें देख लेते हैं। The sum of the cost prices of A and B is rupees one two double zero, ठीक है, बहुत बढ़िया। The sum of the selling price of A and B is rupees one three nine zero, बहुत बढ़िया। If the profit is ten percent and twenty percent is obtained on A and B respectively, then find the ratio between the cost price of A and B. अच्छा बहुत ही बढ़िया है, ये तो मज़ेदार क्वेश्चन मिल गया। कैसे निकाले सर? अगर हम लोग सीपी के वैल्यूज़, अगर हम लोग सीपी के वैल्यूज़ हम लोग ए और बी निकाल ले तो ए प्लस बी के वैल्यू कितना दिया है सर? बारह सौ। अब एसपी क्या है सर? ए के एसपी कितना है? एक सौ दस बटा सौ। क्यों? क्योंकि दस परसेंट का प्रॉफिट ए कमाया और बी का सर, सर इसका दस परसेंट ही निकाल लो ना तो प्रॉफिट निकल जाएगा। अच्छा ठीक है, ए और बी का सीपी का रेशियो निकालना है तो इसका दस परसेंट ही निकाल लो। देखो ध्यान लगाओ, हमने क्या किया, प्रॉफिट ही खाली निकाल रहे हैं, ठीक है। तो सर प्रॉफिट कितना हो जाएगा इसका दस परसेंट, तो गुना दस बटा सौ। कहाँ गया पेन सर? गुना क्या करना है सर? दस बटा सौ, तो गुना दस बटा सौ कर लिया। बी का कितना हो जाएगा सर? बी का प्रॉफिट है बीस परसेंट, तो गुना बीस बटा सौ, ये बराबर कितना हो जाएगा? तेरह सौ नब्बे माइनस बारह सौ कितना होता है सर? एक सौ नब्बे, वन नाइन्टी। तो यहाँ से कितना आता सर? ए गुना दस, मतलब sir A plus two B बराबर कितना आ जा रहा सर? सर वन नाइन्टी मतलब उन्नीस गुना सौ, क्यों दस से हमने डिवाइड कर दिया, ये दस कट गया, ये दस कट गया, ये दस कट गया, ये दस कट गया, तो कितना होता है सर? उन्नीस सौ आता है, उन्नीस सौ। हमें ए प्लस बी के वैल्यू कितना आया? बारह सौ। तो हमें क्या निकालना है? देन द सी पी का रेशियो, तो ए प्लस बी बराबर बारह सौ, तो इसको माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा सर? बी के वैल्यू आ जाएगा, कितना आ जाएगा सर? सर बी का वैल्यू आ जाएगा बारह सात उन्नीस, तो सात सौ रुपये आ जाएगा। कितना आ जाएगा बी के वैल्यू? सात सौ रुपये। तो ए का वैल्यू कितना आता है सर? सात पाँच बारह सौ रुपये। तो five is to seven is the correct answer. इन दोनों का सीपी का रेशियो कहाँ है? Option number A is the correct answer. बढ़िया बात, कोई दिक्कत इसमें आशा करते नहीं है। तो चलो देखते हैं ये क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। आपको दिख रहा है ना पूरा क्वेश्चन? अच्छा नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा छोटा कर लेता है, थोड़ा सा छोटा कर लेता है इसको। आप देखो दिख रहा है शायद, हाँ सर दिख रहा है। अब देखो क्या बोला गया है, ये आपका होमवर्क रहेगा, हम पढ़ते नहीं, आप बताना कितना होता है आपका होमवर्क, ये आंसर आता है कि नहीं, आपसे बनता है कि नहीं, ये ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.